आप सभी का स्वागत है हमारे जैनल इंजीनियर्स कोच में आज का टॉपिक है टाइपस ऑफ पेब्मेंट तो आए शुरू करते हैं सबसे पहला है फ्लेक्सबल पेब्मेंट फ्लेक्सबल पेब्मेंट की यह खासियत है जब कोई प्रेशर पढ़ता है जैसे यह टायर का प्रेशर यहां पढ़ा है तो लोड जो होगा वह लेयर्स बाइलेर्स इस्ट्रिब्यूट होता जाएगा नीचे की तरफ तो यह इतनी लेयर्स में रोड बनाई जाती है सर्फिस base course, base course, sub base course, sub grade और जो rigid pavement होता है उस पे कोई tire pressure पड़ेगा तो वो uniformly distribute हो जाएगा slab पे जो surface course है वो slab की तरह काम करेगा इस पे तो rigid pavement का एक अच्छा example है cement concrete road और flexible pavement का examples हो गया waterborne, magdam road, bituminous road तो इस figure में आप देख सकते हैं कैसे ये flexible pavement में tire का pressure जब पड़ रहा है तो कैसे layers by layers नीचे के तरफ distribute होता जा रहा है और ये rigid pavement का figure देखे जब इस पे tire pressure पड़ रहा है तो कैसे वो uniformly distribute हो जा रहा है और जो surface course रहेगा वो slab की तरह गाम करेगा तो आज का lecture आपको बसंद आया हो तो हमारी चैनल इंजिनियर्स coach को subscribe करिये तेंगे